क्या आपको भी ऐसी कोई परेशानी है कि अकेले में ही आप ऐसी कुछ हरकतें करते हैं? मसलन आपके घर वालों और परिवार वालों को भी इस बारे में कुछ पता नहीं है। ऐसी कुछ परेशानियाँ होती हैं, ऐसी कुछ आदतें होती हैं जो हम अकेले में अपने साथ करते हैं या अपने बारे में हम किसी को बताते नहीं हैं। मसलन कुछ लोगों को कोई तिनका मुंह में डालने की आदत होती है, मुंह में कोई तिनका डाल लिया, कागज़, धागा, बच्चे अक्सर देखते हैं हम कभी कुछ चबा रहे हैं, कुछ इस तरह की हरकतें। कोई अपने नेल्स को बाइट करता है, अपने नाखून काटता है दांतों से। इस तरह की कुछ कुछ एक परेशानियां, कुछ कुछ एक बैड हैबिट्स जिसे कहेंगे, गंदी आदतें लोगों में होती हैं। लेकिन उत्तर प्रदेश के bareilly से एक ऐसी घटना सामने आई है जिसे सुनकर आप सोच में पड़ जाएंगे कि आखिर ये किस तरह की बीमारी है या ये किस तरह की परेशानी है। एक पाँच से सात साल की उम्र की लड़की जो अपने सिर के बालों को नोच कर खाना शुरू कर देती है, सुनकर काफी अजीब लगा। उसके परिवार वालों को यह बात सोलह साल तक नहीं पता थी कि उनकी बच्ची अपने बाल नोच कर खा रही है। जी हां, और यह बात बिल्कुल सच है। इसका खुलासा कैसे हुआ, चलिए पूरी कहानी विस्तारपूर्वक आपको बताते हैं। नमस्कार, मैं हूं आशीष त्रिपाठी और News18 के इस सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, एक लड़की जो एक मानसिक बीमारी से जूझ रही थी, पीड़ित थी, शायद उसे भी इस बात का इल्म नहीं था और उसके घर वालों को तो खैर क्या ही होता। ऐसा हम क्यों कह रहे हैं, इसके पीछे का कारण भी आपको बताएंगे। एक पाँच से सात साल की बच्ची जो कि एक बीमारी से पीड़ित थी, ट्राइकोफेजिया इस बीमारी को कहा जाता है। ट्राइकोफेजिया से पीड़ित बच्ची जब भी एकांत में कहीं होती तो अपने सिर के बाल को नोच कर खाने शुरू कर देती और सिर के बालों को खाना, अब चूंकि बाल डाइजेस्ट तो होते नहीं है और वो इतनी तादाद में भी उस वक्त नहीं थे कि वो आ, मल के रास्ते निकल भी सके, तो वो पेट में जमा होना शुरू हो गए। अब ये प्रक्रिया सात साल की उम्र से शुरू हो चुकी थी और सात साल, आठ साल, नौ, दस, वो धीरे धीरे बच्ची बड़ी होने लगी और बढ़ते बढ़ते तेईस साल की उम्र में जब उसने कदम रखा और तेईस साल यानी लगभग सोलह साल उसने अपने सिर के बालों को खाया। कुछ टाइम उसके पेट में दर्द भी हुआ, कभी-कभी दवाई खा लेने पर पेट दर्द ठीक हो जाता था, लेकिन जब बहुत ज़्यादा उसके पेट में बाल इकट्ठे हो गए तो उसके पेट का दर्द ठीक होने का नाम ही ना ले। घर के लोग परेशान, खुद वो लड़की परेशान, और उसका एक प्रतिशत भी इस ओर दिमाग नहीं गया कि जो वो बाल खा रही है शायद ये परेशानी उसी की वजह से हो, कि वो बता पाती कि ऐसे बाल खाने की वजह से हो सकता है कि मेरे पेट में दर्द हो, लेकिन उसके बारे में भी उसे कुछ नहीं पता। परिवार वालों को तो ये भी नहीं पता था कि वो बाल खाती है। अब इस पूरे घटनाक्रम के बाद परिवार के लोग जब परेशान हो गए तो उसे अल्ट्रासाउंड के लिए ले जाया गया, लेकिन अल्ट्रासाउंड में कुछ बहुत क्लियर हुआ नहीं। उसके बाद उसका सीटी स्कैन कराया गया और जब गहनता से जांच की गई तो पता चला कि पेट के एक एरिया में कुछ गुच्छा जैसा नजर आ रहा है।
डॉक्टर्स ने इसके बारे में काफ़ी बातचीत की और जांच पड़ताल की तो पता चला कि उसके पेट में ये गुच्छा दरअसल बालों का गुच्छा है, जो 23 साल की उम्र में आने के बाद असहनीय दर्द में परिवर्तित हो गया और इसको बाकायदा ऑपरेट करके निकालना पड़ा। जब ऑपरेशन सफल हुआ और सफलतापूर्वक पेट से बाल का गुच्छा निकाल लिया गया, आप यकीन मानेंगे वो दो किलो बाल उसके पेट में थे और इतने भारी तादाद में इतने सारे बाल उसके पेट में थे और उनका गुच्छा बना हुआ था। और कोई दो चार पाँच दस साल की तो ये बात नहीं थी, लगभग सोलह साल तक उसने बाल खाए। सुनकर भी अजीब लगता है। हालांकि एक बीमारी है ट्राइकोफेजिया जिसका नाम है, ये एक मानसिक बीमारी है और इस तरह की बीमारी में लोग इस तरह की हरकत करते हैं और कई बार उन्हें खुद भी ये नहीं पता होता कि वो ऐसा क्यों कर रहे हैं या ऐसा करने के पीछे की वजह क्या, और कई बार वो इस बारे में किसी से बात को साझा भी नहीं करते कि कहीं लोग हमारी परेशानी को समझें या ना समझें, या हो सकता है मजाक उड़ाएं, या हो सकता है कि हम हंसी के पात्र बन जाएं। ट्राइकोफेजिया की इस बीमारी के बारे में अब उसे काउंसिल किया जा रहा है ताकि दोबारा से वो इस तरह की हरकत को अंजाम न दे। और ऐसे में मरीज़ के साथ रहना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि वो मानसिक रूप से बीमार है और अक्सर वो अकेले में एकांत में बैठकर ये काम करती थी और बालों को नोच कर खाती थी। कई गंदी आदतें हम लोगों में भी होती हैं, मसलन कुछ लोग चौक खाते हैं जिनमें कैल्शियम की कमी होती है, ऐसा कहा जाता है। आ, कुछ लोग लिखने वाली जो स्लेटी आती है वो खाते हैं, कुछ कागज़ चबाते हैं, कोई नेल बाइट करता है। इस तरह की अगर कोई आदत आप में भी है या इस तरह की कोई परेशानी है तो इसका मेडिकली इलाज हो जाता है और ये कोई बहुत परेशानी की बात नहीं है। ये मानसिक रूप से अगर आम बोलचाल में बात करें तो केमिकली कुछ इम्बैलेंस अगर माइंड में होता है तो वो कई बार इस तरह की आदतें हमें लग जाया करती हैं और इससे छुटकारा पाना भी बहुत आसान है। इस बीमारी के बारे में, इस वीडियो के बारे में, या आपके अंदर कोई इस तरह की अगर गंदी आदत है आप इससे छुटकारा पाना चाहते हैं, अगर आप हमें शेयर करना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में आपका welcome रहेगा।